जय हिंद बच्चों, welcome to the Major Kalshi Classes. आपको पता है कि हम लोग इस बात को साबित कर रहे हैं, साबित आपको करके दिखा देंगे कि जो पेपर आपका NDA सेकंड में यानी 2023 का NDA सेकंड जो 3 सितंबर को कंडक्ट किया गया, उसमें क्वेश्चंस कहाँ से आए थे। और ये बात भी नहीं है कि कहाँ से आए थे, मैं तो एक बात बोलना चाहूँगा कि क्वेश्चन पेपर तो ऑलरेडी एक तरीके से क्या था, आउट था। कैसे आउट था वो आप जानेंगे आगे आने वाली स्लाइड्स में कि पेपर कैसे आउट था, कैसे GAT का पेपर फंसा हुआ था। ठीक, अगर आप बुक्स पढ़े होते, PYQs भी लगाए होते तो भी आपका मैक्सिमम स्कोर हो सकता था। मैक्सिमम मतलब आउट ऑफ 50 में से आप थोड़ा सा पढ़ के भी ऑलमोस्ट 45 टू कभी-कभी तो हो सकता है 50 भी कर सकते थे। करंट अफेयर्स को थोड़ा सा ऐड कर लीजिएगा, अगर उसको भी ऐड कर लेंगे तो हम 50 आउट ऑफ 50 लेके आ सकते थे। ऐसा इसलिए क्योंकि पेपर में जो आने वाले क्वेश्चंस थे एक तरीके से क्या थे, पेपर तो ऑलरेडी आउट था दोस्त, पहले से ही आउट था। कैसे देखें, NDA 2023 सेकंड जो 3 सितंबर को हुआ है, सबसे पहले हम उसी की बात करेंगे। सेट ए पेपर लिया है हम लोगों ने। कौन सा पेपर लिया है? सेट ए। सारे क्वेश्चंस NDA में हम लोगों ने यहाँ जो डिस्कस किया जा रहा है वो पेपर सेट ए है। क्वेश्चन नंबर 77 उठा लीजिएगा आप, ठीक। क्वेश्चन GAT वाले में क्वेश्चन नंबर 77 उठाएंगे तो उसमें दिया गया है कि which one among the following pair of mine and mineral is not correctly matched. कहा गया है कि खान और खनिज का कौन सा जोड़ा ऐसा है जो इसमें मेल नहीं खाता है। ठीक, देखो हमारी जो mkc की बुक है ज्योग्राफी और इकोनॉमी की, हमने क्लासेस में भी कराया हुआ है, ठीक है। और उसमें तो यहाँ mkc बुक में सीधे सीधे क्वेश्चन है, हमने उस क्वेश्चन को ही उठा लिया है। क्या क्वेश्चन है, पेज नंबर 251 पर आप देख सकते हैं। कौन सा है, देखो कोल का दिया रहा है, कॉपर का दिया है, आयरन और सिल्वर। इधर क्या दिया गया है, आयरन और जिंक कॉपर बॉक्साइट दिया गया है। अब आप देखें एक्चुअल में इस क्वेश्चन को अगर हम सॉल्व कर लेते हैं तो आप आसानी से लगा देते हैं। कैसे लगा सकते हैं, देखें ये जो कुद्रेमुख है एक्चुअल में कुद्रेमुख किसके लिए फेमस है, कुद्रेमुख आयरन ओर के लिए फेमस है। किसके लिए है, आयरन ओर के लिए फेमस है। अब आप देख लीजिए इसमें बैलाडीला आयरन ओर के लिए फेमस, जावर जिंक के लिए फेमस, घाटशिला कॉपर के लिए फेमस, कुद्रेमुख आयरन ओर के लिए फेमस होना चाहिए था, बॉक्साइट के लिए नहीं। तो अगर आपको पता होता कुद्रेमुख आयरन ओर के लिए फेमस है तो आप आसानी से लगा सकते थे। जैसे खेतड़ी की जो खान है वो तांबे के लिए भी फेमस है, जावर की जो खान है वो तांबे और चांदी दोनों के लिए फेमस है, सिल्वर और कॉपर दोनों के लिए फेमस है। और तालचेर किसके लिए फेमस है, कोयले के लिए फेमस है। बस क्वेश्चन सॉल्व करना था, उसी पर बेसिस पर यूपीएससी ने क्वेश्चन उठा के आपको दे दिया है। देखिए आप क्या कहेंगे कि क्या ये क्वेश्चन आउट नहीं था पेपर का? बिल्कुल आउट था। ठीक, अगला देख लीजिए। और हमने कई सारे सवाल उठाए हैं, ऐसा भी नहीं है कि एक सवाल उठा के आपको दिखा देंगे। देखिए आज ज्योग्राफिकल ग्रिड क्वेश्चन नंबर 80 दिया गया है सेट पेपर ए में।
Question number 80, question number 80 में दिया गया है कि lines that run east to west the globe to mark latitude. कहने का मतलब है कि पूर्व से पश्चिम जो लाइन खींची जाती है ग्लोब पर वो लैटिट्यूड होती हैं, और लाइंस जो नॉर्थ से साउथ रन करती हैं, north pole to south pole, वो सारी की सारी लाइन लॉन्गिट्यूड कहलाती हैं। अब आप देख लीजिए, क्या ये देखो क्या है, इधर देख लीजिए, इधर देखो आराम से आपको दिया गया है। ये क्या है, वेस्ट से ईस्ट, यानी इधर से ले लीजिए चाहे इधर से ले लीजिए, ये सब क्या है, ये लैटिट्यूड है। ये देखो ये लिखा है फिगर में, ठीक। और इधर देख लीजिए इस पोल से इस पोल, यानी नॉर्थ पोल से साउथ पोल, ये क्या है, ये देशांतर यानी लॉन्गिट्यूड। तो कुल मिलाकर के क्या है, ये क्वेश्चन भी आप देखेंगे क्या है, एक तरीके से आउट है, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही इसे डिस्कस किया हुआ है क्लासेस में भी, और हमारे mkc बुक का प्रूफ भी ले लीजिएगा, पेज नंबर 15 पर आप चले जाइएगा, आपको मिल जाएगा ये, ठीक है। और अगला सवाल देख लीजिए, ये देखें अगला सवाल सेट नंबर ए का 18 वन है। In which one of the following layer of the atmosphere all weather phenomenon occur, यानी वायुमंडल की कौन सी ऐसी परत है जिसमें सारी घटनाएं होती हैं। तो आंसर यहाँ क्या होगा, ट्रोपोस्फियर आंसर है। और इधर भी देख लीजिए आप क्या दे रखा है, इधर भी देखें ट्रोपोस्फियर के बारे में बताया गया है। देखो यहाँ लिखा हुआ है कि this is the most important layer of atmosphere because all kinds of weather changes take place only in this layer. Same to same line उठा करके पूछ लिया यूपीएससी ने। अब हम इसे क्या माने, यही मानेंगे ना कि पेपर तो आउट था ऑलरेडी। इसीलिए कहते हैं कि बुक्स को और क्लास नोट्स को ब्लाइंडली फॉलो कीजिए, इधर उधर भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब एक ही जगह पर, एक ही प्लेटफॉर्म पर एवरीथिंग इज़ अवेलेबल, और आप इतना पढ़ लेते हैं यहाँ आकर के कि आपको और कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है। पेज नंबर 98 पर उठा लीजिए सवाल, मिल जाएगा आपको। क्लास नोट्स में तो, क्लास में तो इतनी बार डिस्कस किया गया होता है इसका कि रट जाता है, इसमें तो आपको दिमाग भी नहीं लगाना था। हकीकत बात यह है, हमारी क्लासेस के बच्चों ने ज़बरदस्त परफॉर्म किया है इस जीएटी के पेपर में। जीएटी का क्वेश्चन नंबर सी 78 ले लीजिए सेट ए का। Which one of the following is the usual unit of measurement for air pressure used in India. India हो या दुनिया हो, इंडिया तो एग्जामिनर ने भ्रम पैदा करने के लिए, इल्यूजन पैदा करने के लिए आपके लिए दे दिया था। सच बात यह है कि आपसे पूछा गया है कि प्रेशर की यूनिट कौन सी होती है, तो हमारी बुक के पेज नंबर 101 पर चले जाइए, आपको मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, the unit of the atmosphere pressure is क्या है, बार। तो क्या है एक्चुअल में इसमें किसमें देखो मिली बार दे रखा है, तो ऑप्शन का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी। तो ये भी क्या है, आउट ही तो है। और हम आपको कितना प्रूफ दें, ले अभी तो, अभी आप पिक्चर अभी बाकी है बेटा, ये सिर्फ ट्रेलर है, आगे देख लें।
Which five year plan of India focused on rapid industrialisation based growth process? कह रहा है कि किस में तीव्र औद्योगिकरण की प्रक्रिया को फॉलो किया था, किस फाइव ईयर प्लान में? देख लीजिए, हमारी वही बुक है, पेज नंबर पूरा का पूरा लिखा हुआ है, Major Kalshi Classes private limited, page number 326। कौन सा है? पेज नंबर 306, सॉरी 306। और देखें इसमें क्या लिखा हुआ है, हैवी इंडस्ट्रीज पर फोकस किया गया। तो क्या होगा इसका आंसर? ये भाई साहब जिसका भी पेपर था ये गलत लगा के चले आए हैं, ये सेकंड फाइव ईयर प्लान होगा। क्या होगा सेकंड फाइव ईयर प्लान? ये भी एक तरीके से क्या है, क्वेश्चन आउट ही तो है। आपको पता है कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, आपको प्रूफ करके दिखा रहे हैं, क्लास नोट्स में भी अवेलेबल है, सब कुछ है। उसके बावजूद भी फिर हमको इधर उधर भटकने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको फोकस करना है। पेज नंबर भी देख लीजिए, 306 पेज नंबर पर दे रखा है। ठीक, अगला सवाल देख लीजिए। सवाल पर बढ़ने से पहले आपको हमारी एक थोड़ी सी छोटी सी जानकारी आपके लिए, mkc लर्निंग ऐप के बारे में जानकारी है। ऑनलाइन क्लासेस भी हमारे यहाँ कंडक्ट होती हैं और हम वही पढ़ाते हैं जो एग्जाम में आता है। ऑनलाइन तैयारी अब हमारे यहाँ N D A, C D S Q, O C A P F, F CAT, A C C, जितने भी डिफेंस रिलेटेड बैचेज हैं, यहाँ तो कुछ ही हैं जो स्लाइड में लिखे नहीं जा सकते थे, कुछ ही लिखे गए हैं, नहीं तो भर जाएगी। आपको सारी की सारी जो ऑनलाइन तैयारी है वो कहाँ मिलेगी? सिर्फ बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में, इतनी कम प्राइस में बेटा, इतने कम प्राइस में ढाई हज़ार में अगर ये बड़े बड़े course N D A, C D S, C A P F, F CAT, A C C अगर आपको अवेलेबल हो तो बताइए, इतनी अफोर्डेबल प्राइस में कहीं नहीं है। अफोर्डेबल प्राइस ढाई हज़ार रुपये में क्या होता है आज के ज़माने में? कुछ नहीं होता है। छः महीने का रिचार्ज करा लो, उसी में चले जाएगा मोबाइल में। तो बात समझ में आया, ढाई हज़ार रुपये में आप अपनी या तो ज़िंदगी बना लीजिए या इधर उधर देख लीजिए। और सच बात यह है कि अगर इधर उधर प्लेटफॉर्म पर भटकते भी हैं, कोर्स नहीं पढ़ते हैं, तब भी आप ढाई हज़ार का डाटा खर्च कर देंगे। सच बात यह है कि आप थोड़ा सा बस प्रयास कीजिए और हमारे डेली लाइव क्लासेस का बेनिफिट पाइए। रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलेगा आपको, नोट्स पीडीएफ भी मिलेगी, ऑनलाइन टेस्ट भी होता है और ऑल इंडिया मॉक टेस्ट भी हम लोग कंडक्ट करते हैं, वो भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको कम कीमत पर, यानी बेस्ट कहते हैं ना, चीप एंड बेस्ट, सस्ता भी और सबसे अच्छा भी, ये mkc की खासियत है। ठीक है, आप अगर ये थोड़ी सी जानकारी आपको मिल गई है तो अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम लोग। GAT के पेपर NDA 2 की बात करें, 2023 में जो हुआ है, 102 क्वेश्चन ले लीजिए, 102 नंबर का, यानी which one of the following statement is not correct. Area wise Madhya Pradesh is the fourth largest state in India. आपसे पूछा गया है कि नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा गलत है, सही नहीं है, कहने का मतलब यह है। और पहला स्टेटमेंट क्या है, area wise Madhya Pradesh is the fourth largest state in India. अब हमारी बुक का क्वेश्चन नंबर ही देख लीजिए, मैटर तो छोड़िए, मैं तो क्वेश्चन की भी बात कर रहा हूं आपसे।
पेज नंबर 147 पे चले जाइए, दिया गया in terms of geographical area what is the descending order of top three states. अगर आपको पता होता कि इसका आंसर क्या है तो आप आराम से लगा सकते हैं। क्या भाई, राजस्थान टॉप पे आता है, दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र। अब ये कह रहा है कि फोर्थ लार्जेस्ट है, क्वेश्चन कह रहा है हमारी बुक का कि सेकंड लार्जेस्ट है, इसका मतलब है कि यही स्टेटमेंट गलत है और यही इस हिसाब से क्या होना चाहिए आंसर, क्योंकि उसने क्या पूछा है, गलत स्टेटमेंट पूछा है। ठीक, तो हमारी तरफ से देखेंगे आप तो अब आपको क्या लगेगा कि ये पेपर भी सर, ये तो ये क्वेश्चन भी पहले से था, तो फिर आप भटक क्यों रहे हैं। आगे देख लीजिए कौन सा क्वेश्चन है, 103, which one of the following following soil is ideal for growing cotton, यानी कौन सी ऐसी सॉइल है जो कॉटन को ग्रो कराने के लिए यानी कपास के उत्पादन के लिए एक आइडियल काम करती है। ठीक है, ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं और हमारा सोर्स देख लीजिए क्या है, ब्लैक सॉइल, जिसे रेगुर, रेगुर सॉइल भी कहते हैं। Black soil is extremely good for cultivation of cotton, cultivation of cotton. इसकी अगली ऊपर वाला जो पॉइंट लिखा था उसमें यही लिखा था, black soil is also known as regur soil. वो क्रॉप करते समय यहाँ पर आ नहीं पाया है। पेज नंबर 192 पे आप चले जाइए, आपको आराम से मिल जाएगा mkc जियोग्राफी बुक में। तो आपको इधर उधर भटकने की कोई आवश्यकता नहीं है। पेपर हमने पहले से ही एक तरीके से आउट करके रखा हुआ है और हम पूछते हैं कि सर जी ओ टी में, जी ए टी में मैक्सिमम स्कोर कैसे करें, आराम से कर लीजिए जी ए टी मैक्सिमम स्कोर, पढ़िए। क्वेश्चन नंबर 105 ले लीजिए, सेट ए का ही है। Consider the following statement about physical feature of India. अब फिजिकल फीचर ऑफ इंडिया के बारे में दिया गया है और ये पूछा गया है पेनिनसुलर प्लेटू के बारे में, यानी प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2, स्टेटमेंट 1 तो करेक्ट है और स्टेटमेंट 2 इनकरेक्ट है। और ये जानकारी आपको कहाँ मिल जाएगी, पेनिनसुलर प्लेटू वाले चैप्टर मिल जाएगी mkc बुक में, पेज नंबर 50 पे। बहुत ही कम पेजेस में, बहुत ही कम पेजेस में बहुत ही संक्षिप्त कंसाइज जानकारी आपको दी गई है ताकि आप कम समय में मैक्सिमम स्कोर कर पाएँ। तो मैक्सिमम स्कोर करने के लिए आपको mkc प्लेटफॉर्म बेहतरीन अपॉर्चुनिटी देता है। आप टेंशन ख़त्म कर लीजिए। अगर आपका किसी भी कारणवश मैथ में, इंग्लिश में अगर कुछ गड़बड़ी हो जाती है, साइंस में गड़बड़ी हो जाती है, तो जीएटी आपके लिए जिंदाबाद है, क्योंकि पर 100 पेज पढ़िए और 100 पेज में पूरा खेल कीजिए। 50 में से 50 की बिल्कुल आप हालत ख़राब कर देंगे क्वेश्चंस की। इतने बेहतरीन तरीके से आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। आगे देख लीजिए, सेट इसे फिर से ले लिया है। Which one of the following is the narrow belt parallel to the Shivalik foothills, यानी कौन सी ऐसी नैरो बेल्ट है जो शिवालिक फुटहिल्स के जस्ट नीचे पाई जाती है, जहां पर पर्वत के जो निक्षेप होते हैं, डिपॉजिट होते हैं, वो पाए जाते हैं। इसका आंसर होता है, इसका आंसर क्या होगा, बिल्कुल भावर। अब आप इधर देख लीजिए क्या है, सेम टू सेम लिखा होगा। A parallel strip consisting of pebbles and stone runs along the river stream in the foothills region from Sindhu River to Teesta River in the Shivalik range, which is called Bhavar. देखो सेम लाइन टू लाइन उठा के दी गई है, सेम लाइन। अब हम क्या माने क्या यूपीएससी के पेपर सेट रहे, हम किसी की बुक पढ़ के पेपर बना रहे थे?
हम तो यही कह रहे हैं भाई आपसे क्या कि हम लोगों ने पेपर तो पहले ही आउट किया हुआ है, आप पता नहीं कहाँ भटक रहे हैं। आप आर आर, मैंने कितने क्वेश्चंस आपको बता दिए। NDA GAT 2 की बात कर रहे हैं हम, GAT सेकंड पेपर की बात कर, सेकंड पेपर की बात कर रहे हैं NDA की, जो 3 सितंबर को हुआ है, ठीक है। और देख लीजिए आप, इतने से आपका पेट नहीं भरा, करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस लगा देते हैं अभी। ये तो मैंने कुछ उठाए हैं, हैं तो सारे के सारे। करंट अफेयर भी देख लीजिए, ये भी हम आपको बताए हैं। अब हमने NDA का जो सेकंड पेपर, जो GAT में जो NDA सेकंड का पेपर है GAT वाला, उसका सेट पहले ए था, अब डी ले लिया है हमने, ठीक है। सेट डी से देख लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर 63 पे जाइए, क्वेश्चन नंबर 63 पे जाएंगे तो आपको बायलेटरल एक्सरसाइज, द्विपक्षीय अभ्यास, और पूछा गया है कि कौन से कौन से देश इसमें शामिल हैं, ठीक। तो अब आप इसका प्रूफ ले लीजिए हमसे। अगली स्लाइड पे चलते हैं, ये लीजिए प्रूफ। हमने अपनी महासंग्राम की वीडियो में 10 दूसरी वीडियो जो अगस्त में ही रिकॉर्ड की गई थी, आपके लिए बिल्कुल महासंग्राम वीडियो लेके आए थे, उसमें आप पूरे के पूरे देख लीजिए, सारी की सारी हमने कराई है, ये तो कुछ ही ली है हमने, सारी की सारी कराई हैं। देखो इंडोनेशिया की कौन सी है, ये गरुड़ शक्ति है यहाँ पर। इंडिया जापान की क्या है, धर्म गार्जियन है यहाँ पर। इंडिया मंगोलिया की क्या है, नोमैडिक एलिफेंट है। अब आप मैच कर लीजिए क्वेश्चन से, सब कुछ मैच कर लीजिए, एक एक लाइन मैच कर लीजिए, कर लो। इंडिया जापान, धर्म गार्जियन, नोमैडिक एलिफेंट, मित्र शक्ति, सब कुछ तो है, सब कुछ है, सब कुछ पहले से मैच था। अब आप कैसे कह सकते हैं कि सर क्वेश्चन आउट नहीं था? क्वेश्चन आउट था, ऑलरेडी आउट था, आपको बस ध्यान से देखना था और आप इधर उधर भटक रहे थे, भटकते रहते हैं। क्या ज़रूरत है बेटा भटकने की? देखो इधर उधर भटकने से कहते हैं ना कभी कभी, साजी को छोड़ आधी को, आधी को छोड़ साजी को भागे, और साजी की तो बात छोड़ो आधी भी हाथ ना आवे। मतलब नहीं समझ में आया होगा, मतलब हम इतने की चक्कर, इतना छोड़, इतना छोड़ देते हैं, इतने की कोशिश करते हैं, फिर इतना भी भाग जाता है, छूट जाता है हमसे। हम कहते हैं कि कम पढ़िए, मैक्सिमम स्कोर कीजिए, इतना मत पढ़िए, पीएचडी नहीं करनी उसमें, कम पढ़िए लेकिन स्कोर मैक्सिमम कीजिए। और ऐसा तभी हो सकता है जब आप सीधे हिट क्वेश्चन फंसा दें, विद प्रूफ आपको बता रहे हैं, ठीक है। अगला देखें, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा कौन सा डैशबोर्ड लॉन्च किया गया है, इसका आंसर क्या है, अंतर्दृष्टि। और इधर देख लीजिए सीधे किस संस्था ने अंतर्दृष्टि डैशबोर्ड लॉन्च किया है, आंसर क्या है, आरबीआई। पहले से ही हम लोगों ने फिट कर रखा था क्वेश्चन, और यूपीएससी के एग्जाम पे पेपर सेटर ने क्या किया है, सीधे क्वेश्चन उठा लिया है, ऊपर का नीचे कर दिया है, नीचे का ऊपर कर दिया है, बस। करंट अफेयर का भी सवाल मैंने आपको दिखा दिया कि हाँ क्वेश्चन फंस रहे हैं, क्वेश्चन फंस रहे कि नहीं। देखो एक बात और फिर से NDA CDS का जो बैचेज है हमारे यहाँ, ठीक है, Major Kalshi जो क्लासेस हैं, ठीक है, जो ऑफलाइन तैयारी है, आपको ऑफलाइन तैयारी के लिए 100% सिलेक्शन की गारंटी के लिए आपको क्या करना है, हमारे अफोर्डेबल प्राइस में जो है, पहले हमारी पचास हज़ार फीस थी, अब आप लोगों की बात स्थिति को देखते हुए, पेंडेमिक बाद, कोविड के बाद की स्थिति को देखते हुए इस फीस को काफ़ी नॉमिनल कर दिया है, बहुत कम कर दिया है। और ये कितना कर दिया है, पचास की बजाय तीस कर दिया है। और अगर आप पूरे इंडिया में सिलेक्शन रेट उठा के देखेंगे, मोस्ट ऐसी कोई बटालियन नहीं है, ऐसी कोई सेना का मिलिट्री फोर्स नहीं है, चाहे वो आर्मी हो, चाहे नेवी हो, चाहे वो एयरफोर्स हो, जहां आपको mkc के स्टूडेंट नहीं मिलेंगे। हर जगह कर कैप्टन आपको मिल जाएंगे जो mkc के स्टूडेंट्स रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों से आपकी इसी तरीके से मुलाकात भी होती रहती है। NDA, CDS, CPF और AFCAT के लिए फ़ीस को काफ़ी हम लोगों ने कम किया है और आप सर्वाधिक सिलेक्शन देने वाले संस्थान से जुड़िए। एक बार प्रीमियर इंस्टीट्यूट बोलते हैं ना, जैसे प्रीमियम, हर चीज़ की जो कीमत होती है वो आपको कम दाम में यहाँ पर मिल रही है। आगे देख लीजिए, 48 क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 61 है, सेट डी से ही लिया गया है। NDA 2023 सेकंड का हम लोग बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 14 हमारा यह है नेपाल, और इधर भी आंसर देखें क्या है, ये नेपाल। सीधे के सीधे क्वेश्चन आंसर को मैच किया गया है। तब फिर आपको किस बात की दिक्कत भाई? हम लोगों ने सारे पेपर तो फंसा रहे हैं, सारे क्वेश्चन फंस रहे हैं, और अब आप क्या चाहते हो? अब देखो NDA 2023 का फर्स्ट दिखा देते हैं आपको, ये तो NDA 2023 सेकंड था, क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सारे फंसे हैं। कितना बताऊंगा मैं, आप खुद देखते देखते बोर हो जाओगे। NDA 2023 की झलक ले लीजिए, अब सेट ए ही लिया है हमने यहाँ भी, ठीक है। NDA 2023 के फर्स्ट की बात कर रहे हैं, ठीक। देखें, which one of the following is not an in igneous rocks, कौन सी नहीं है इग्नियस रॉक्स नहीं है वो पूछा है। देखो ग्रेनाइट है, बिशाल्ट है, गैब्रो है। देखो यहाँ लिखा हुआ है ग्रेनाइट, गैब्रो, बेसाल्ट, सीधे के सीधे लिखा हुआ है पेज नंबर 30 पर। mkc जियोग्राफी बुक में चले जाइए आप, क्योंकि NDA के GAT वाले पेपर में 50 क्वेश्चन जीएस के आते हैं, 50 क्वेश्चंस में से सबसे ज़्यादा आते हैं 20 से 25 के बीच में ज्योग्राफी के, ठीक है। सभी को उसी की टेंशन ज़्यादा रहती है सर मैक्सिमम, क्योंकि कम पढ़ के मैक्सिमम स्कोर वहाँ आप कर सकते हैं। आप देख लीजिए इसका आंसर, इसका मतलब क्या होगा, स्लेट, क्योंकि ये इग्नियस रॉक नहीं है, सेम टू सेम लाइन। अब आप क्या मानेंगे इसे, आप यही मानेंगे ना कि सर हमको लगता है mkc की बुक को पढ़ करके ही या हमारी क्लास नोट्स को ही देख करके लगता है शायद कि GAT का पेपर बनाते हैं, है ना। आगे देख लीजिए आप, which one of the following statement is are correct, कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। हाइपोसेंटर पॉइंट ऑफ अर्थक्वेक से लिया गया है, velocity of earthquake, P waves move faster and are, ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज आपको दी गई हैं, सारी की सारी पी वेव्स के बारे में ये दी गई हैं। आल्सो कॉल्ड देखो fastest speed, seismic waves, propagation like sound waves, सब कुछ देख गई हैं, देख लें।
P waves move faster and are the first to arrive at the surface of the earth. बिल्कुल सरफेस सबसे पहले कहाँ पहुँचती हैं? सबसे पहले यही पहुँचती हैं, ठीक है, सबसे पहले पहुँचती हैं सीस्मिक वेव्स। इसीलिए क्या है, देखो hypocentre the point on the surface on the earth nearest to the focus, ठीक। देखो बस इसको हटा दीजिए, बाकी सेकंड स्टेटमेंट, थर्ड स्टेटमेंट, और यहाँ से, यहाँ से आप पढ़ेंगे, मैच करेंगे, आपको दो तीन स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट दिखेगा, और इसलिए आंसर इसका क्या हो जाएगा, दो और तीन हो जाएगा। अब बताइए, हमने 2023 फर्स्ट की भी बात कर रहे हैं हम। चलिए अब आपके लिए एक थोड़ी सी और जानकारी है, crack all defence exam with mkc publication books. जैसे हम आपको बता रहे हैं कि इनका रेलेवेंस, क्लास का रेलेवेंस कभी कम नहीं होता है। जीएटी का जितनी बार भी पेपर आएगा आपको mkc बुक्स मिल ही जाएंगी। देखें इसमें से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटी की एक साथ रखी है हम लोगों ने, ठीक है। यहाँ पर वो ज्योग्राफी की बुक को लगाया नहीं गया है, हो सकता है स्पेस कम होने की वजह से ऐसा किया गया है। बाकी देखो केमिस्ट्री की भी है, बायोलॉजी की भी है, फिजिक्स की भी है, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है। बाईलिंगुअल, बाईलिंगुअल तो बुक नहीं है, एक ही लैंग्वेज मिलेगी, हिंदी में भी है अलग से, इंग्लिश में भी है अलग से, ठीक है। तो एक एक अलग अलग लैंग्वेज में आपको मिल रही है। आपको जो भी लैंग्वेज पसंद है, हिंदी हो या इंग्लिश, इंग्लिश हो, किसी भी लैंग्वेज में आप मंगा सकते हैं। सभी की बुक्स अवेलेबल हैं, मैथमेटिक्स की भी हैं, फिजिक्स की भी है, और केमिस्ट्री की भी है, बायो की भी है, हिस्ट्री की, पॉलिटी की, ज्योग्राफी की, इकोनॉमी की, करंट अफेयर्स की वीडियो हमारी पीपीटी चलती है, क्लास चलती है। आपको टेंशन किस बात की है, हम आपकी यहाँ टेंशन रिड्यूस करने के लिए बैठे हैं। टेंशन मत लीजिए, 25% डिस्काउंट भी कर दिया है अब तो, ठीक है। और ऐसा भी नहीं आपसे डिलीवरी चार्ज लिया जाएगा, फ्री डिलीवरी आपको की जाएगी बुक्स की। ये वो बुक्स हैं जो आपको क्या बनाती हैं, फौजी बनाती हैं। तो बेटा घबराइए नहीं, सीधे चलिए आगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, which one of the following is the correct sequence of the arrangement of the given planets descending order of their density. हमारे पेज बुक के पेज नंबर 8 पर चले जाइए। हालांकि हम लोग अलग से क्लासेस में 3 टेबल बनवाते हैं, according to the density, according to size, according to mass, 3 table बनवाते हैं। उन 3 टेबल में से आप पेज नंबर 8 पर जाइएगा, आपको ये सारे के सारा ऑर्डर मिल जाएगा, ठीक। सारे के सारे क्वेश्चन सब आप देख रहे हैं, पूरा का पूरा मैं एक एक लाइन अब क्या पढ़ के बताऊं आपको। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 61, NDA हम कौन सी बात कर रहे हैं, भूल नहीं जाना है। अब हम ये बता रहे हैं NDA 2023 वाला फर्स्ट, क्योंकि सेकंड वाला जो अभी हुआ था वो तो हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। NDA 2023 का ये फर्स्ट बता रहे हैं आपको, NDA 2023 फर्स्ट बता रहे हैं, ठीक है। कब से, काफ़ी समय से बता रहे हैं वीडियो, जो लोग अभी अभी जुड़ रहे हैं वो देख, बाद में देख लेंगे। पूछा गया है, अगला सवाल है 61, which of the following is the cold current कौन सी नहीं है। अब आप देख लीजिए कोल्ड करंट पूछा गया है कि कौन सी हमारे पास कोल्ड करंट नहीं है, तो इधर देख लीजिए सीधे के सीधे कौन सी कोल्ड करंट नहीं है? देखो East Australian water current Pacific Ocean की है, और ये कैसी है? ये हॉट है। तो कौन सी, देखो ईस्टर्न ऑस्ट्रेलियन करंट कैसी करंट है ये? हॉट। देखो ये भी पूरा का पूरा एकदम लाइन टू लाइन आपको सवाल फंसे हुए मिल जाएंगे। जो छोटे होते हैं मैं उनको जल्दी बता दूंगा आपको। आगे देखें, क्वेश्चन पेपर थोड़ा हिंदी में ले लिया है क्वेश्चन, हम लोगों ने काफ़ी अंग्रेजी में ले लिया, तो हिंदी वाले सोचेंगे सर थोड़ा हमारे लिए भी कर देते, तो आपकी सुविधा के लिए। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पर देशांतरों के बीच की दूरी शून्य होती है। फिर से वही देखो पेज नंबर 16 पे चले जाइए, आपको mkc ज्योग्राफी बुक में देशांतर के बारे में पूरी के पूरी देखो ये रखा, उत्तरी दक्षिण, उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव पर बिंदु मिल जाती है, शून्य हो जाती है, तो मिल ही जाएंगी जब लाइन तो शून्य हो जाएगी उनके बीच की दूरी। सिंपल सी बात है। यहाँ से आगे देख लें, पूरी के पूरी देशांतर की संख्या अक्षांश संख्या से अधिक है। स्टेटमेंट 1 2 3 तीनों के तीनों स्टेटमेंट हैं करेक्ट हैं, क्योंकि यहाँ पर आप अगर देख लेंगे, पढ़ लेते हैं इसको तो पूरा का पूरा देख लेंगे। कहने का मतलब यह है एक तरीके से बुक्स ऐसे काम करती हैं जैसे आप कॉम्प्रिहेंशन पढ़ रहे हैं, और यूपीएससी यहाँ से जितने भी सवाल पूछेगी ना, सारे के सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे आपको, ठीक। और जो अक्षांश और देशांतर, लैटिट्यूड जो लॉन्गिट्यूड वाला सेक्शन होता है, वहाँ से तो हमेशा पूछते हैं। Deendayal port was earlier known as, simple सी बात है। इस पोर्ट को डिस्कस करते हुए हम कई बार बता देते हैं, कई बार कौन सा पोर्ट, कांडला पोर्ट, ठीक है। इसके बारे में और जानकारी दी गई है यहाँ पर, तो मैंने आपको सारी लिस्ट लगा के दे दी है। जब हम अ-, अलग से जो पॉइंट लिखे गए हैं उसमें बताया गया है, हाल ही में इसका नाम चेंज किया गया, वो कौन सा है, दीनदयाल पोर्ट, कांडला पोर्ट गुजरात में, ठीक है। ये भी सीधे के सीधे क्वेश्चन फंसा हुआ है। और देख लीजिए आगे, यहाँ से इसी वाले फिगर से दो बार सवाल, दो बार मतलब अभी जो डिस्कस कर रहे हैं हम, हम डिस्कस कर रहे हैं आपके लिए कौन सा, हम डिस्कस आपको करके दे रहे हैं NDA का, NDA का 2023 का सेकंड और 2023 का फर्स्ट और 2022 का सेकंड, यानी लगातार तीन पेपर का ट्रेंड बता रहे हैं आपको, बुक से कैसे फंस रहा है, क्लास नोट से कैसे फंस रहा है, ठीक। इसमें देख लीजिए, which one of the following is, which one of the following is found in the inner most part of the earth. आपसे पूछा गया है कि जो कोर होता है उसमें कौन सी डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, डिसकंटिन्यूटी यानी असातत्यता पाई जाती है, ठीक है। अब आप देख लीजिए तो कौन सा होगा इसमें, सबसे नीचे कौन दे रखा है, सबसे नीचे दे रखा है हमारे पास लेहमन दे रखा है, तो आंसर भी क्या होगा फिर हमारे पास यहाँ लेहमन हो गया आंसर, सीधे के सीधे दे रखा है। अब आपको और कितना बताया जाए, आपकी तसल्ली तो हो ही गई होगी। आगे देख लें, क्वेश्चन नंबर 137 है सेट ए का, NDA 2023 फर्स्ट का। Which one of the following position of sun and earth and moon are suitable for spring tide, यानी बृहत ज्वार के लिए कौन सी कंडीशन सुटेबल है, तो सिजगी कंजक्शन, सिजगी अपोजिशन 1 2, यानी 1 एंड 2 ही वन एंड टू ही क्या है, वन एंड टू ही करेक्ट है। और आप इसको पढ़ेंगे तब आपको मिल जाएगा कि one and two are the correct answer. ठीक, चलिए आगे देखें, ये भी एकदम क्वेश्चन हमने एक तो लाइन टू लाइन। अब बात कर ले हैं, कर लेते हैं हम NDA 2022 के सेकंड सेक्शन वाले की, क्योंकि एक साल में NDA के कितने पेपर होते हैं, दो पेपर होते हैं, एक NDA फर्स्ट और एक NDA सेकंड, वर्ष में दो बार हो जाता है। ठीक, आगे देख लेते हैं अब, मतलब सोर्सेस बाकी में वही है। देखो ज्योग्राफी एंड इकोनॉमी बुक का फोटो लगा हुआ है, इधर हिस्ट्री और पॉलिटिक्स बुक का फोटो लगा हुआ है। आगे देख लें आप, क्वेश्चन नंबर देखें, क्वेश्चन नंबर 59 सेट हमने यही उठाया है। रेलवे जोन और हेडक्वार्टर के बारे में जानकारी पूछी गई है आपसे, रेलवे जोन, और आप देख लीजिए ईस्ट सेंट्रल यहाँ पर लिखा होगा, east central railway Hajipur, match कर लीजिए, east central Hajipur, Hajipur, east central, यहाँ से मैच कर दीजिए। एक एक चीज़, नॉर्थ ईस्टर्न कहीं है इसमें, नॉर्थ ईस्टर्न पूरी की पूरी लिस्ट है। देखो नॉर्थ ईस्टर्न कहाँ पर, गोरखपुर, गोरखपुर, एक एक लाइन आपको मिल जाएगी, आप मैच कर लेंगे और आंसर आपको पता चल जाएगा। तो हम मानेंगे कि नहीं, अब आपको मानना पड़ेगा बेटा क्या कि हाँ क्वेश्चन तो पेपर सर पहले से ही आउट कर रखे होते हैं, एक तरीके से पहले से आउट हो जाते हैं। अब देखो अर्थक्वेक वेब से फिर से सवाल पूछा है, यानी वही आपको पूछना था, वही पेपर, वही आपको पैराग्राफ पढ़ने थे पी एस एल वेब्स के। और देखो 2023 के फर्स्ट में भी पूछा था, 2022 के सेकंड में भी पूछा, वहीं से उसी पॉइंट से पेपर को बार बार रिपीट कर रहा है। P waves move faster and are first to arrive to the surface, इसीलिए आप देख लें पी वाई क्यूज भी लगाए होते तो भी हम कर लेते, और हमारे पास हमारी बुक में पी वाई क्यूज दे रखे होते हैं, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। आप बस जुड़िए और ट्रस्ट कीजिए। हम आपको प्रूव करके दिखा रहे हैं कि ताकि आप ट्रस्ट कर पाएँ इस बात का कि हाँ this is the best platform. ठीक, चलिए और देख लेते हैं, सेम वही है, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ आपको अवेलेबल है बहुत ही कम दामों में। बाकी की तुलना में हमारे यहाँ जो क्वेश्चन पेपर सेट किए जाते हैं ना, अब मैं कुछ और देख लेके आएंगे हम आपके लिए कि हमारे यहाँ जो मॉक टेस्ट होते हैं, सरप्राइज टेस्ट होते हैं, यूनिट टेस्ट होते हैं, उन टेस्ट के सीधे के सीधे क्वेश्चन तक फंसे हुए हैं। ठीक, और हम क्या क्या आपको बताएं, आप जाइए mkc test prep app पर और आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है, तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ और इसमें आपको क्या मिलता है, नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपको, और क्या मिल जाएगा, इस पर हेल्प डेस्क अवेलेबल है, आप अपनी प्रोफाइल बनाइए, स्कोर चेक कीजिए, टेस्ट लगाइए और आपकी ऑल इंडिया रैंक पता कीजिए कि आप कितने पानी में हैं। तो आप अपनी तैयारी का लेवल चेक करने के लिए भी, और है कितने रुपए में, बहुत ही कम दामों में, कितने, एक सौ निन्यानवे रुपये में किसी भी कोर्स के आप अवेल कीजिए वन नाइन्टी नाइन में। ठीक, चलिए आगे बात करते हैं हम लोग।
और क्वेश्चन देख लीजिए 91, मेटामॉर्फिक रॉक के बारे में कौन सा करेक्ट नहीं है। ये सारे के सारे स्टेटमेंट इधर दे रखे हैं और कुछ स्टेटमेंट आपको पेपर की स्टेटमेंट इधर है और हमारी बुक के स्टेटमेंट इधर हैं, आप मैच कर लीजिए, आप आसानी से पता कर सकते हैं कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट नहीं है। सेम टू सेम है। अब मैं उतना पूरा क्या पढ़ के बताऊं, आप तो मैच कर लीजिए बस, ठीक है। और आगे देख लीजिए अगला क्वेश्चन, मैंने आपको बताया था ना, फिर उसी वा, इसी वाले फिगर से दो, दो सवाल पूछे हैं, 2023 फर्स्ट में पूछा, 2022 के सेकंड में पूछा है। कौन सा है of the following discontinuity separate the earth crust from the mantle. Crust from the mantle से कौन अलग करती है? देखो क्रस्ट ऊपर वाली है, नीचे वाली मेंटल, बीच में कौन है? मोहो। तो आंसर क्या हो जाएगा? मोहरोविसिक। सिंपल सी बात, ठीक। यहाँ भी एकदम सीधे के सीधे हिट क्वेश्चन फंसा हुआ है। अब देखें कौन सा ऐसा है जो greatest linear velocity of rotation of the earth, कहने का मतलब है ये पूछ रहा है कि किस देश, कौन सा ऐसा शहर दिया गया है, किस शहर में पृथ्वी का घूर्णन सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। तो जो भाई भूमध्य रेखा पर होगा, जो इक्वेटर पर होगा, वो सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। तो आपको पता होना चाहिए कि इक्वेटर पर कौन कौन से देश हैं। देखो युगांडा, और युगांडा की राजधानी क्या है? कंपाला। तो यहाँ पर कौन सा आंसर होगा फिर? कंपाला। सिंपल सी बात है, लॉजिक लगाइए, आंसर पाइए। कभी कभी तो सीधे डिक टू लाइन फंस जाती हैं, ठीक, कभी थोड़ा सा दिमाग लगा लीजिए, इतना तो पढ़े ही होते हैं। आप देख लीजिए loss a day gains a day, पूरे का पूरा इंटरनेशनल डेट लाइन को आपको बताया गया है। ये कह रहा है कि what will happen if you are flying east across the international line. अगर आप जाते हैं तो आपको क्या हो जाएगा? आपको हो जाएगा कितना? आपको पूरे के पूरे 24 घंटे का एक तरीके से लॉस हो जाएगा। You will lose 24 hours, ठीक है, लॉस हो जाएगा। अब आप आंसर लगा लीजिए। इतना हम कॉन्सेप्ट आपको क्लास में समझाते ही हैं क्योंकि ये कॉन्सेप्चुअल होता है, ठीक। आगे देख लीजिए, प्राइम मेरिडियन कहाँ से पास नहीं होती है? मोरक्को, अल्जीरिया, माली, घाना। अब आप देख लीजिए यहाँ पर क्या दे रखा है, देखो कहाँ से पास नहीं होती है। इधर देखें Algeria, France, Mali, Burkina Faso, ठीक है, ब्रिटेन, स्पेन। अब देखो मोरक्को, तो मोरक्को तो इसमें कहीं नहीं दे रखा है, तो इसका मतलब है कि इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है मोरक्को। तो ये भी आपको सीधे के सीधे क्वेश्चन फंसा हुआ है, ठीक। और देख लें the formation of tors, volcano वाला चैप्टर पढ़ेंगे, आपको टॉर्स के बारे में जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो हकीकत बात यह है, ये किससे बनता है? ये बनता है ग्रेनाइट से, क्योंकि ग्रेनाइट ही कैसी चट्टान है, एक वॉल्केनिक रॉक है, इग्नियस रॉक है, ठीक। तो यहाँ से भी ये सीधे सवाल फंसा हुआ है। और हम कितने बताएं आपको, कितने फंसा के दिखाएं, कितने फंस रहे हैं। 128 देख लीजिए, एंटी साइक्लोन के बारे में सवाल पूछा है, और आप हमारी बुक के पेज नंबर 110 पे चले जाइए, साइक्लोन से संबंधित जानकारी दी गई है उसी के थोड़े से सेक्शन में आपको एंटी साइक्लोन मिल जाएगा और सारे के सारे स्टेट स्टेटमेंट आप करेक्ट इनकरेक्ट आराम से फाइंड कर लोगे। ठीक, और आगे देख लीजिए क्या देखेंगे और आगे देखें बता ही देते हैं। जैसे इसमें दे रखा है एंटी साइक्लोन और हाई प्रेशर एरिया, बिल्कुल अगर साइक्लोन लो प्रेशर एरिया है तो एंटी साइक्लोन क्या होंगे फिर? एंटी साइक्लोन तो आपके हाई प्रेशर एरिया होंगे ही, सिंपल सी बात है। Air in the centre of the system must be subsiding, क्योंकि साइक्लोन में क्या होती है, हवा ऊपर उठती है, तो इसमें क्या होनी चाहिए, हवा सबसाइड करनी चाहिए, नीचे उतरनी चाहिए। हाँ बिल्कुल, तो ये भी करेक्ट, ये भी correct. Anti cyclone are characterised by converging wind, इसमें विंड आके मिलती हैं तो नहीं, एंटी साइक्लोन में हवा ऊपर से उतरती है, ऐसे फैल जाती है, तो डाइवर्जिंग विंड करेक्टराइज करती है। इसका मतलब है ये हटा दीजिए। वन टू, तो आपसे पूछा है कि एबव स्टेटमेंट में से कितने करेक्ट हैं, तो दो ही स्टेटमेंट इसमें करेक्ट हैं, तीनों में से कितने करेक्ट हैं, सिर्फ दो हैं। ठीक है, आगे देखें अब और देख लें, इतना ही नहीं और दिखा देते हैं आपको, आप किस भ्रम में बैठे हुए हैं, आप सारे भ्रम छोड़ दीजिए। Which of the following statement is correct, the earth crust is brittle in nature, the mean thickness, पूरी की पूरी क्रस्ट के बारे में सीधे सीधे एकदम डिक्टो लाइन उठा के पूछी गई है, डिक्टो लाइन उठा के पूछी गई है। और देखें कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, ओशनिक क्रस्ट, सारे के बारे में जानकारी दी गई है। आप आराम से यहाँ से लगा सकते हैं, आराम से लगा सकते हैं। और इसमें स्टेटमेंट कौन सा करेक्ट होगा, वन, क्योंकि ओशनिक क्रस्ट की जो थिकनेस है वो पंद्रह किलोमीटर नहीं बल्कि कितनी होती है नॉर्मली, पाँच किलोमीटर होती है। देखो पाँच कितनी होती है, पाँच, पाँच ओशनिक क्रस्ट में होती है, और जो तीस होती है नॉर्मली वो कहाँ होती है, वो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट में होती है। तो पंद्रह गलत दे रख-, दे दिया है, तो स्टेटमेंट टू करेक्ट हो जाएगा, टू इनकरेक्ट हो जाएगा, वन करेक्ट होगा, इसलिए हमारे पास आंसर क्या होगा, वन ओनली। देखो सीधे के सीधे आपको लाइन फंसा के दिखाया है। और आप क्या चाहते हो, क्या चाहते हैं भाई, हैं? पूरा का पूरा पेपर आउट किया है हम लोगों ने, आउट हो ही गया। पढ़ते वही हैं जो एग्जाम में आता है, पढ़ाते भी वही हैं जो एग्जाम में आता है। इसीलिए प्रीमियर इंस्टीट्यूट mkc से जुड़ने की कोशिश करें। Which one of the following was composed by Harisena, Harisena ने किसको लिखा था, तो देख लीजिए प्रयाग प्रशस्ति ऑफ समुद्रगुप्त, और यहाँ लिख लीजिए, यहाँ देख लीजिए Prayag Prashasti written by his courtier Harisena. Simple line उठा के पूछी गई है, जो हिस्ट्री पॉलिटी की बुक से लिया गया है, पेज नंबर सिक्सटी टू। ठीक है, चैप्टर नंबर एट में चले जाइए, पेज नंबर, मैं चैप्टर नंबर ही बता दे रहा हूँ आपको। ठीक, और देख लीजिए सीधे के सीधे हिस्ट्री पॉलिटी की बुक से भी सवाल उठाया गया है। ठीक, आगे देखें डच ईस्ट इंडिया कंपनी, यहाँ पर ज्योग्राफी पॉलिटी की बुक का वो लगा हुआ है, एक्च-, होना चाहिए था एक्चुअल में यहाँ हिस्ट्री पॉलिटी। ठीक, आप इसे देख लेंगे। देखो हमने तीनों के तीनों यहाँ से लाइन उठा दी है। देखो ये क्या कह रहा है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी पहले स्थापित की गई थी, sorry Dutch East India company बाद में स्थापित की गई थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, यानी डच बाद में स्थापित की गई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी पहले स्थापित की गई थी। कंपनी की बात की गई स्थापना की, तो देख लें क्या जो डच है वो कब स्थापित की गई थी? वो डच स्थापित की इसके हाँ 1602 में मिल गया, 1602 में। और ये कंपनी कब स्थापित की गई थी? 1599 में। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। वास्को डी गामा कालीकट चौदह सौ अट्ठानवे में आया था, हाँ तो बिल्कुल आया था चौदह सौ अट्ठानवे में। ये देख लो कहाँ आया था कालीकट, चौदह सौ अट्ठानवे में, ये लिखा हुआ है। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट क्या है, एकदम करेक्ट हैं। और आपको क्या चाहिए, सेम टू सेम लाइन तो हम आपको फंसा के दे दे रहे हैं। इस तरीके से पेपर पहले से ही हम लोग क्वेश्चन पेपर आउट कर लेते हैं और तब भी आपको तसल्ली नहीं है। तो भाई इस बात को समझो, पहचानो, ठीक। आगे देख लें, हम लोग NDA 2022 सेकंड की बात कर रहे हैं पेपर की, सेट पेपर ये चल रहा है इसमें। Which one of the following battles, ऐसा कौन सा युद्ध है जिसे हम ये मान सकते हैं कि भारत में ब्रिटिश शासन की नींव पड़ी। तो इसको आप मैच कर लीजिए। तो battle of Plassey, battle of Plassey is the correct answer. पूरा आप जानेंगे तो आपको मिल जाएगा इम्पैक्ट्स में, आप पता कर पाएंगे कि फॉर्मल फाउंडेशन किसने रख दिया था, बैटल ऑफ प्लासी ने रख दिया था एक तरीके से, ठीक। और फंसा लीजिए, कितना फंसाएंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से अब इतना पर्याप्त है, आपको समझ में आ गया होगा कि हम कितना पेपर आउट कर सकते हैं। ये तो सिर्फ ट्रेलर है, हकीकत तो क्लास में आइए, एक एक लाइन आपको मैच करके दिखाऊंगा। इस वीडियो की अपनी कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ सीमाएं हैं, बस उन्हीं को ध्यान में रखते हुए वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, आपकी सहूलियत के लिए हमने सिर्फ कुछ ही क्वेश्चंस को उठाया है, एकदम डिट्टो आपको मिला के दिखाया है। तो mkc बुक्स और mkc प्रीमियर इंस्टीट्यूट जो इलाहाबाद में है, आपके प्रयागराज में है, उत्तर प्रदेश में, आप ज्वाइन कीजिए। फिजिकल, हेल्थ, मेडिकल और एकेडमिक यानी कि रिटन एग्जाम शुरू से लेके अंत तक, यानी एंड टू एंड preparation के लिए आपको ज्वाइन, आप हमें ज्वाइन कीजिए। आप अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाइए बेहतरीन तैयारी करने के लिए। अन्य की तुलना में कहते हैं ना, एक बार आओ फिर आकर के ट्रस्ट करो। पहले से अगर आप ट्रस्ट बिल्ड कर पा रहे हैं तो, तो देखो हम आपको प्रूफ करके दिखा रहे हैं। तो आपके लिए आज हमारी तरफ से इस वीडियो में इतना ही था। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप सभी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Best of luck, thank you, जय हिंद, जय भारत।